तो आज जिस मूवी के बारे में हम जानेंगे उसका नाम है फॉल। इस मूवी में हमें यह दिखाया जाता है कि कैसे दो ब्लॉगर लड़कियां दुनिया के सबसे बड़े टावर पर ब्लॉग बनाने के लिए चढ़ती हैं। दोनों आसानी से टावर पर चढ़ तो जाती है, लेकिन नीचे नहीं उतर पाती। ऊपर उनके पास ना तो खाना है ना पानी, और ऊपर उनके साथ क्या-क्या होता है ये हम देखेंगे आज के एक्सप्लेनेशन में। और दोस्तों, अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ज्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन। मूवी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि दो लड़कियां Hunter और Becky एक विशाल 2000 मीटर ऊंचे टावर पर फंसी हुई है। वे मदद के लिए कॉल करने की कोशिश करती हैं, लेकिन ऊंचाई की वजह से उनके फोन में सिग्नल नहीं आता। सबसे खराब बात यह है कि टावर एक रेगिस्तान के बीच में है, इसलिए किसी के द्वारा देखा जाना नामुमकिन है। हालात और बिगड़ जाते हैं जब कुछ गिद्ध उन पर हमला करना शुरू कर देते हैं। अगर वे सो जाएंगी तो सीधे मौत की ओर गिर जाएंगी। इसके बाद कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहां Becky, उसके पार्टनर Dan और उसकी सबसे अच्छी दोस्त Hunter पहाड़ चढ़ रहे होते हैं। तीनों मस्ती करते हुए दिखते हैं जब Dan एक छोटे से छेद पर आता है। वह छेद में हाथ डालकर पकड़ बनाने की कोशिश करता है, लेकिन अचानक एक पक्षी निकलता है और Dan गिर जाता है। वह रस्सी में फंस जाता है और हिलने की कोशिश करता है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। Becky और Hunter उसे बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन रस्सी टूट जाती है और Dan नीचे गिरकर मर जाता है। इसके बाद इक्यावन हफ्ते बीत जाते हैं और Becky अब भी उस घटना से परेशान है। वह उदास रहती है और बहुत ज्यादा शराब पीने लगी है। Becky के पिता James उसकी हालत देखकर चिंतित होते हैं और उसे जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए समझाते हैं, लेकिन वह उनकी बात नहीं सुनती। एक रात वह बहुत सारी दवाएं लेकर अपनी जान देने का सोचती है, लेकिन तभी उसे Hunter का फोन आता है। अगले दिन Hunter Becky से मिलने आती है और उसे B-67 TV tower पर चढ़ाई करने का प्लान बताती है। Hunter Becky को साथ चलने का न्योता देती है ताकि वे दोनों फिर से अपनी पुरानी रोमांचक जिंदगी को जगा सकें। हालांकि Becky, जो अब तक दुख में डूबी हुई है, इसमें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाती, लेकिन अगली सुबह जब वह Dan के साथ बिताए समय को याद करती है तो वह अपना मन बदल लेती है और Hunter के साथ चढ़ाई करने का फैसला करती है। जल्द ही वे दोनों टावर की ओर निकल पड़ती है। रास्ते में Becky अपने फोन में Hunter की कुछ पुरानी तस्वीरें देखती है और उनमें से एक में Hunter के साथ एक आदमी का हाथ भी देखती है। Becky उस आदमी के बारे में पूछती है, लेकिन Hunter कोई जानकारी नहीं देती। उसी समय Becky को उसके पिता का फोन आता है, लेकिन वह उसे नहीं उठाती। लंबे सफर के बाद वे एक मोटल में रात बिताने के लिए रुकते हैं। डिनर के दौरान Becky को पता चलता है कि Hunter अब एक व्लॉगर बन गई है और नए स्थानों पर यात्रा करने के लिए अच्छी कमाई करती है। इस बीच वे उस टीवी टावर को देखते हैं जो अमेरिका की चौथी सबसे ऊंची संरचना है। अगली सुबह Becky और Hunter अपनी यात्रा जारी रखने के लिए कार में बैठते हैं। Hunter व्लॉग रिकॉर्ड करते हुए 2000 फुट ऊंचे टावर के बारे में अपने दर्शकों को बताती है, लेकिन व्लॉग पर ध्यान देते हुए वे लगभग एक ट्रक से टकरा जाती है। कुछ समय बाद वे टावर के क्षेत्र में पहुंचती है, लेकिन वहां का गेट बंद होता है और खतरे का साइन लगा होता है। इसके बावजूद वे अपनी कार छोड़कर पैदल यात्रा शुरू करती है। रास्ते में वे गिद्धों को एक जानवर का मांस खाते हुए देखते हैं, जिसे Hunter अपने व्लॉग में कैप्चर करती है। वह जानवर की तस्वीर सोशल मीडिया पर भी अपलोड करती है, जो जल्दी ही कई लाइक्स बटोर लेती है। कुछ देर बाद वे टावर के पास पहुंचती है और Hunter फिर से अपना व्लॉग रिकॉर्ड करने लगती है। वहीं दूसरी ओर Becky अपने बीते हुए कल को याद करके डरने लगती है। वह चढ़ाई छोड़ने का सोचती है, लेकिन Hunter उसे अपने डर का सामना करने के लिए समझाती है। फिर Hunter अपनी रस्सी को Becky से जोड़ती है और टावर के अंदर की सीढ़ी से चढ़ाई शुरू करती है। पूरे टावर की हालत जर्जर लग रही होती है, सीढ़ियां हिल रही होती है और नट बोल्ट ढीले होते हैं। जैसे ही Becky चढ़ाई करती है, एक मेटल रॉड टूट जाती है, जिससे वह डर जाती है। इसके बावजूद वह हिम्मत जुटाकर चढ़ाई जारी रखती है। आखिरकार वे दोनों आधे रास्ते पर पहुंच जाती हैं और देखती हैं कि नीचे का शहर खिलौनों की तरह दिखाई दे रहा है। वे थोड़ा आराम करती हैं, पानी पीती हैं और फिर चढ़ाई जारी रखती हैं। कुछ समय बाद वे 1800 फीट की चढ़ाई पूरी कर लेती हैं और अब उन्हें सिर्फ 200 फीट और चढ़ना होता है, जो टावर के बाहर की सीढ़ी से है। Becky ऊंचाई, हवा और टावर की जर्जर हालत से घबरा जाती है। वह Hunter से वापस लौटने की गुजारिश करती है, लेकिन Hunter उसे चढ़ाई जारी रखने के लिए कहती है। इसके बाद वे बाहर की सीढ़ी चढ़ना शुरू करती है, जो पिछले वाली से भी ज्यादा खतरनाक होती है। चढ़ाई के दौरान वे रास्ते में डिस्क्स देखते हैं और उन्हें सीढ़ी के किनारे से पार करना पड़ता है। Hunter आसानी से उस बाधा को पार कर लेती है और Becky को भी उसकी मदद से पार कराती है। जैसे जैसे वे चढ़ते जाते हैं, हवा और तेज हो जाती है, जिससे Becky और भी डर जाती है। Hunter ये देखकर सीढ़ी को हिलाकर उसे और डराने की कोशिश करती है। इससे एक नट बोल्ट ढीला होकर गिर जाता है। सौभाग्य से इसका सीढ़ी पर कोई असर नहीं पड़ता और दोनों चढ़ाई जारी रखते हैं। शीर्ष पर पहुंचने से पहले एक और नट बोल्ट गिर जाता है। अंत में वे शिखर पर पहुंचती हैं और तस्वीरें और वीडियो लेना शुरू करती हैं। फिर भी Hunter संतुष्ट नहीं होती, इसलिए वह बेहतर शॉट्स के लिए अपना ड्रोन निकालती है। कुछ समय बाद Hunter ड्रोन का कंट्रोल Becky को दे देती है और खुद को टावर की मुंडेर से लटका कर लोकप्रियता हासिल करने की कोशिश करती है। फिर वह वापस चढ़ जाती है और Becky को भी ऐसा ही करने के लिए कहती है। यह सुनकर Becky चौंक जाती है और मना कर देती है, लेकिन Hunter उसे समझाती है कि अपने डर से छुटकारा पाने का यही एकमात्र तरीका है। इसके बाद Becky Hunter का हाथ पकड़कर धीरे धीरे खुद को टावर की मुंडेर से लटकाती है। उसी समय Hunter कुछ सेल्फियां लेती है और Becky को ऊपर खींच लेती है, इससे पहले कि उसके हाथ फिसल जाएं। इस घटना के बाद Becky Dan की अस्थियां हवा में बिखेरती है और उसे आखिरी अलविदा कहती है। यह दोनों के लिए एक भावुक क्षण होता है। अब वे वापस लौटने का फैसला करती हैं। वे अपने हार्नेस लगाती हैं और पहले Becky नीचे उतरने लगती है, लेकिन जैसे ही वह सीढ़ी पर चढ़ाई करती है, सीढ़ी टूट जाती है, जिससे वह गिरने लगती है। सौभाग्य से Hunter रस्सी पकड़ लेती है और किसी तरह Becky को ऊपर खींच लेती है। इस मौत के करीब के अनुभव के बाद दोनों जोर जोर से हंसने लगती हैं, जैसे कि पागल हो गई हो। हालांकि उनकी हंसी जल्द ही थम जाती है जब वे देखती हैं कि सीढ़ियां अब वहां नहीं है। वे अपने फोन की जांच करती हैं, लेकिन उसमें कोई सिग्नल नहीं होता। उन्हें यह भी पता चलता है कि उनका बैग, जिसमें पानी और जरूरी सामान था, टावर के डिस्क पर गिर चुका है। उन्हें दूरबीन और फ्लेयर गन मिलती है, लेकिन वे भी बेकार साबित होती हैं। इससे Becky घबरा जाती है, लेकिन Hunter उसे शांत करती है, यह कहते हुए कि सीढ़ियों के गिरने की आवाज किसी ने जरूर सुनी होगी। वह Becky को यह भी समझाती है कि उन्हें तब तक इंतजार करना चाहिए जब तक कोई उनकी मदद के लिए नहीं आता। तभी जब वे दोनों इस स्थिति से बाहर निकलने के लिए कुछ उपाय सोच रही होती हैं, Hunter को Becky की टांग पर एक बड़ा कट दिखाई देता है जो पिछली गिरावट में लगा था। वह तुरंत अपनी शर्ट से घाव को बांध देती है। कुछ समय बाद Becky Hunter से सवाल करती है कि उसने व्लॉगिंग क्यों शुरू की। Hunter जवाब देती है कि उसने यह Dan की वजह से शुरू किया था, जिससे Becky को शक होता है। कुछ घंटे बाद Hunter अपने फोन की जांच करती है और उसे याद आता है कि उसने पहले जानवर की तस्वीर पोस्ट की थी। उसे लगता है कि एक निश्चित ऊंचाई पर सिग्नल हो सकता है। वह एक हेल्प पोस्ट तैयार करती है, फोन को रस्सी से बांधती है और उसे जितना नीचे हो सके उतना नीचे भेजती है, इस उम्मीद में कि सिग्नल मिलेगा और पोस्ट अपलोड हो जाएगी। हालांकि उनकी कोशिश असफल रहती है। फिर भी उन्हें यकीन होता है कि टावर के नीचे सिग्नल है और वे फोन को नीचे फेंकने का फैसला करती है ताकि हेल्प पोस्ट अपलोड हो सके। Hunter अपने फोन को अपने जूते में डालती है और उसे मोजो और पुशअप ब्रा से पैड करती है। इसके बाद वे जूता नीचे फेंक देती है और इंतजार करने लगती है। उसी समय Becky Hunter के पैर पर 143 का टैटू देखती है। पता चलता है कि Dan इस कोट का इस्तेमाल अपने प्यार को व्यक्त करने के लिए करता था। थोड़ी देर बाद Hunter को एक आदमी और कुत्ता टावर के नीचे दिखाई देते हैं। यह देखकर वे मदद के लिए चिल्लाती हैं, लेकिन उनकी आवाज नहीं सुनी जाती। हम देखते हैं कि Hunter का फोन टूट चुका है, जिससे पता चलता है कि उनकी योजना विफल हो गई है। जब वह आदमी जाने की तैयारी करता है तो Becky उसका ध्यान आकर्षित करने के लिए अपने जूते फेंक देती है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। फिर Becky फ्लेयर गन का इस्तेमाल करने का फैसला करती है, लेकिन Hunter उसे रोक देती है, यह कहते हुए कि दिन में फ्लेयर से आदमी कुछ नहीं देख पाएगा। इसी बीच उन्हें एक और आदमी दिखाई देता है और वे समझ जाती है कि वह पार्टी के लिए आया है। वे रात में फ्लेयर गन चलाने की योजना बनाती है ताकि लोग आसानी से उन्हें देख सकें। अंततः रात होती है और Becky फ्लेयर गन चलाती है। सौभाग्य से वे लोग फ्लेयर देखते हैं और मदद के लिए आते हुए लड़कियों को भी देख लेते हैं। दोनों लड़कियां खुशी से झूम उठती हैं जब वे देखते हैं कि लोग Hunter की कार के पास पहुंच रहे हैं, लेकिन मदद करने के बजाय वे लोग उनकी कार चुरा कर भाग जाते हैं। यह देखकर लड़कियों का दिल टूट जाता है और अब उन्हें तेजी से कोई और समाधान खोजना पड़ता है। बाद में बेकी Hunter के टैटू के बारे में पूछती है, जिस पर Hunter बताती है कि उसका Dan के साथ छह महीने का अफेयर था। Hunter Becky से माफी मांगती है कि उसने उसके पार्टनर के साथ प्यार किया और यह बहुत बड़ी गलती थी। वह कहती है कि वह Dan की ओर इसलिए आकर्षित हुई क्योंकि वह अन्य पुरुषों की तरह नहीं था, वह उसकी बातें सुनता था। Hunter कहती है कि उसने Dan से प्यार किया, लेकिन बेकी से ज्यादा प्यार करती थी और इसी वजह से उसने यह अफेयर खत्म कर दिया। ये सुनकर बेकी को निराशा होती है कि उसकी अपनी दोस्त और पार्टनर ने उसे धोखा दिया। अगली सुबह बेकी का फोन अलार्म बजता है, जो यह बताता है कि Hunter का फोन फेंके हुए 24 घंटे हो चुके हैं। दोनों बेहद प्यास से परेशान होती है, इसलिए Hunter डिस्क पर जाकर बैग लाने का फैसला करती है। Hunter एक छोर को टावर से और दूसरे छोर को अपने शरीर से बांधकर रस्सी से नीचे उतरती है। वह नीचे तक पहुंचती है, लेकिन फिर भी डिस्क तक नहीं पहुंच पाती। अब जब कोई और विकल्प नहीं बचता तो Hunter अपने हार्नेस को खोलती है, रस्सी से एक हाथ से लटकती है और डिस्क तक झूल जाती है। वह बैग को हासिल करती है और उसमें से थोड़ा पानी पीती है। फिर वह अपने सेल्फी स्टिक का इस्तेमाल करके बैग को रस्सी से बांधती है और खुद को भी उससे जोड़ लेती है। इसके बाद बेकी रस्सी खींचती है जबकि Hunter ऊपर चढ़ती है। Hunter लगभग टॉप पर पहुंचने ही वाली होती है, लेकिन उसके हाथ फिसल जाते हैं और वह गिर जाती है। बेकी का दिल रुक जाता है, लेकिन जब वह नीचे देखती है तो राहत महसूस करती है कि Hunter अब भी बैग को पकड़े हुए है। हालांकि Hunter का हाथ घायल हो चुका होता है, इसलिए बेकी पूरी ताकत से उसे ऊपर खींचती है। कुछ समय बाद बेकी एक मदद की चिट्ठी लिखती है, उसे उनके ड्रोन पर लगाती है और उसे मोटल तक भेजने का फैसला करती है। दुर्भाग्य से ड्रोन बहुत दूर नहीं जा पाता क्योंकि उसकी बैटरी खत्म होने वाली होती है, इसलिए उन्हें उसे वापस लाना पड़ता है। एक और असफल प्रयास के बाद वे फिर से असहाय हो जाते हैं। उस रात बेकी को एक डरावना सपना आता है कि गिद्ध Hunter के शरीर को खा रहे हैं। वह तुरंत जाग जाती है और समझती है कि यह सिर्फ एक बुरा सपना था। अगली सुबह बेकी को एहसास होता है कि वे ड्रोन को टावर की लाइट से चार्ज कर सकती हैं। वह खंभे पर चढ़ती है और ड्रोन का चार्जर लगाती है, लेकिन वह ढीला होता है, इस वजह से उसे चार्जर को पकड़े रहना पड़ता है जब तक कि वह पूरी तरह से चार्ज न हो जाए। भयंकर गर्मी और आसपास के गिद्धों के लगातार हमलों के बीच वह डटी रहती है, लेकिन इस प्रक्रिया में वह बैग को टावर से नीचे गिरा देती है। कुछ समय बाद ड्रोन पूरी तरह से चार्ज हो जाता है और बेकी नीचे उतरती है। जल्द ही बेकी ड्रोन को मोटल की तरफ भेजती है, लेकिन जैसे ही वह पहुंचने वाला होता है, एक ट्रक उससे टकरा जाता है और ड्रोन पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। यह देखकर लड़कियां हताश हो जाती हैं क्योंकि अब उन्हें कोई और रास्ता नहीं सूझता। बाद में एक तूफान उनकी जीवित रहने की कोशिशों को और भी मुश्किल बना देता है।
Becky थक चुकी होती है और सोना चाहती है, लेकिन Hunter उसे मना करती है क्योंकि गिद्ध उस पर हमला कर सकते हैं। Becky फिर से Hunter से उसका जूता मांगती है ताकि वह एक बार और अपना फोन नीचे फेंक सके, लेकिन Hunter कहती है कि वह ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि उसका जूता नीचे डिस्क पर उसके पैरों में है। यहाँ पता चलता है कि पिछली बार जब Hunter गिर रही थी तो वह बैग को पकड़ नहीं पाई थी, वह डिस्क पर गिर गई और मर गई। Becky ने सिर्फ बैग को ऊपर खींचा था और तब से वह अकेले ही जीवित रही है। दुख की बात है कि Becky Hunter की उपस्थिति की केवल कल्पना कर रही थी। रात में Becky किसी तरह तूफान से बच जाती है। वह अपने पिता के लिए एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करती है जिसमें वह घर लौटने की इच्छा जताती है। कहीं और James भी Becky के लिए चिंतित दिखाई देता है। अगले दिन गिद्ध Becky की लाचारी को देखता है और उसकी चोटों पर हमला करने लगता है। उसी समय Becky गिद्ध को पकड़ती है और उसका सिर धातु की सतह पर मार देती है जिससे वह मर जाता है। फिर वह अपनी जान बचाने के लिए गिद्ध का मांस खाती है। थोड़ी ताकत जुटाने के बाद Becky खुद को रस्सी से बांधकर डिस्क पर कूद जाती है जहां Hunter का शव पड़ा होता है। इसके बाद वह James को एक संदेश भेजती है और फोन को Hunter के जूते में रखती है। इस बार वह जूते को Hunter के शरीर के अंदर डालती है और उसे नीचे फेंक देती है। रात में James को संदेश मिलता है और वह तुरंत इमरजेंसी नंबर पर कॉल करता है। वह घटनास्थल पर पहुंचता है और देखता है कि पुलिस एक शव को स्थानांतरित कर रही है। यह देखकर वह रोने लगता है, सोचता है कि यह शव Becky का है, लेकिन जल्द ही उसे राहत मिलती है जब वह अपनी बेटी को जिंदा देखता है। अंत में पिता और बेटी फिर से मिलते हैं और एक भावुक क्षण बनता है और ये कहानी यहीं खत्म होती है। Thanks for watching.